हेलो दोस्तो आज हम बात करेंगे Montair LC टैबलेट को बारे में यह टैबलेट बहुत ज्यादा छीग नजला खांसी इसके लिए होती है और हम बात करेंगे इसको और किस किस प्रोब्लम में यूज कर सकते हैं कैसका प्राइज है यूज कैसे करना है और कैसका स्टाइड फैक है इन सबी चीज़े को बारे में बात करेंगे हम इस वीडियो में शुरू करने सपहले अगर चैनल के आप नहीं है तो हमारे चैनल देरों सब्सक्राब करें चलिए शुरू करते हैं दोस्तो यह है Montair LC टैबलेट जो सिपला कंपनी की है और इसके प्राइस को बात करेंगे दो पता ही लें नहीं अब एक दो तीन चार कितने मिले सकते हैं यह आपको लगबग 16-70 रुपे की एक टैबलेट पड़ेगी यह आपको किसी भी मेडिकल इस्टेयर पर बहुत ही असानी से मिल जाए चलिए दोस्तो आप हम बात करते हैं इसके इंग्रेडेंट के बारे में साल फाइव एंजी है दोस्तो यह टैबलेट बहुती ज्यादा यूज की जाने वाले टैबलेट है और इसके रिजल्ट भी अच्छा है चलिए हम बात करते हैं इसको किन किन प्रोविलम में हम इसको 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 इस्तिमाल कर सकते हैं मॉनलोकास्ट और लिवस्ट्राजन यह ए अगर घ्रिक बहुती जाद च्छी काता हो तो उसके लिए टैबल्ट बैस्ट है उसमें इस्तमाल कर सकते हैं Kalan Mary तो शुक्त तरा इसतमाल कर सकते हैं इसले के लिए शुक्रसकते हैं ईसusta inaker सर्दियों के मौसम में यह परहसानी और बढ़ जाती है पांचमा अगर दोस्तों किसी के बॉड़ि में खुजली इचिंग हो उसमें भी इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं क्योंकि खुजली भी एक तरह के इलर्जी है उसमें इसको यूज कर सकते हैं छटा यूज दोस्तों सीने में जो जकड़ांच होती है खासी होती है बहुत ज़्यादा तो इसमें भी इस टैबलेट का यूज कर सकते हैं इन सभी परिशानी में मौनटर एलसी टैबलेट बहुत ज़्यादा इफेक्टिव और असरकारक मेडिसिन है ये टैबलेट आपके सभी प्रोब्लम से खतम कर देगा इस टैबलेट का रिजल्ट 99% अच्छा है बैटर देखा गया है डॉक्टर भी जातर ऐसे मरीजों को यही टैबलेट सजेक्ट करते हैं चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं डोज यूज कैसे करना इस टैबलेट को तो मौनटरो का सोडियूम एंड लिव खाने के बाद सोते हुवक्त कैसे दोस्तों सोते हुवक्त लेना है क्योंकि दोस्तों इस टैबलेट को लेने के बाद थोड़ी से सुष्टी नीन सी आती है इसलिए जातर से राट में बैटर होता लेना इसलिए इस टैबलेट का डोजी नाइट में ही है कि अगर आप पहले से कोई anti-allergy tablet ले रहे हैं तो इस tablet का यूज़ ना करें सकेंड बारा साल के कम उमर के बच्चों को ये tablet यूज़ ना करवाएं थर्ड यूज़ करने से पहले एक बार डॉक्टर से सजस्ट इस बार जरूर ले ले लें चले दोस्तों हम बात करते हैं इसके side effect के बारे में इसके side effect नहीं है लेकिन कोई case में हो सकता है dry mouth थकान और vomiting, weakness कित्यादी हो सकती है तो दोस्तों ये थी आज के हमारी वीडियो मोनिट सब्सक्राइब करें दोस्तों अगर आपको किसी भी दवाई से संबंदित जानकारी चाहिए तो हमें comment box में पूछ सकते हैं ठीक दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स वीडियो में धन्यवाद